हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बैंगन के भरते की रेसिपी। और आज का ये जो भरता है वो थोड़ा सा हटके अलग है। इसको हमने बनाया है रेगुलर जो सब्जी में बैंगन यूज़ होते हैं उसके साथ बनाया है और उसी बैंगन का भरता बहुत ही टेस्टी लगता है। आसान सी रेसिपी है, झटपट बनती है। तो कभी अगर ये सवाल पड़े कि क्या सब्जी बनाएं तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, मैं वैशाली और स्वागत है आपका Cook with Vaishali में। और अगर आपको मेरे रेसिपीज पसंद आती हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो बैंगन का भरता बनाने के लिए यहाँ पे लिए हैं हमने मीडियम साइज़ के तीन बैंगन। ये बैंगन जो है वो सब्जी वाले बैंगन है जिसको मैंने धो लिया है, साफ़ कर लिया है। अब मैं उसके ऊपर लगा रही हूँ ऑयल। ऑयल लगाने का एक फ़ायदा ये भी होता है कि जल्दी भुन जाते हैं बैंगन और अंदर तक पक जाते हैं और ज़्यादा जलते भी नहीं। अब हमने इसको रोस्ट करने के लिए रख दिया है गैस की फ्लेम के ऊपर। मीडियम फ्लेम पे ही इनको रोस्ट करना होता है। उलट पुलट करके मैं इनको रोस्ट करूंगी और जब तक हमारे बैंगन रोस्ट होते हैं तब तक हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो चलिए देखते हैं तड़के के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। सात से आठ लहसुन की कलियां मैंने ली है यहाँ पे और चार हरी मिर्च जिसको मैं कोर्सली ग्राइंड करने वाली हूँ मिक्सी की जार में। यहाँ पे हमारा कोर्सली ग्राइंड पेस्ट तैयार हो चुका है। अब मैं इसी प्लेट में करी लीव्स को लेने वाली हूँ। थोड़े से करी पत्ते भी हम इसमें डाल देंगे ताकि इसका बेहतरीन स्वाद आए। थोड़ा सा मैंने चॉप किया हुआ ऑनियन भी यहाँ पे लिया है। बैंगन हमारे भुन कर रेडी हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया बैंगन हमारे भुन चुके हैं, जले भी नहीं है और अंदर तक ये पक चुके हैं। आपको मैं दिखा देती हूँ, बहुत सॉफ्ट हो चुके हैं। चलिए इसको निकाल देते हैं। गैस की फ्लेम को मैं बंद करने वाली हूँ। अब मैंने बैंगन को ले लिया है एक प्लेट में। इसके ऊपर का जो छिलका होता है बहुत पतला होता है और जल्दी पक भी जाता है और जो एक्स्ट्रा जला हुआ पोर्शन होता है इस तरीके से झटक लेंगे हम बैंगन को तो निकाल निकल भी जाता है। वैसे खाने में बहुत अच्छे लगते हैं तो इसीलिए ज़्यादा स्किन निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब इन बैंगन को मैं चॉप करने वाली हूँ और चेक करूँगी अंदर कोई कीड़ा वीड़ा तो नहीं निकला है। तो यहाँ पे ये बैंगन बहुत ही बढ़िया से आ, हमारे पक भी चुके हैं और अंदर इसके कोई कीड़ा भी नहीं है। इस तरीके से चेक करना बहुत ज़रूरी होता है, कभी-कभी इसके अंदर कीड़े भी हो जाते हैं। तो इस तरीके से हम स्मैश करते हैं तो चेक भी करना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पे बैंगन को मैंने स्मैश कर लिया है अच्छे से। अब इनको मैं और बारीक कर लूँगी चाकू की सहायता से। इस तरीके से बारीक कर लेंगे तो इसमें जो मसाले हम डालेंगे, तड़का डालेंगे, इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है।
तो बैंगन के भरते के लिए बैंगन तो हमारे रेडी हो चुके हैं। चलिए अब आगे का प्रोसेस भी देख लेते हैं। इसको मैं निकाल लेती हूँ एक बाउल में। बाउल में मैंने निकाल लिया है बैंगन को। अब इसके ऊपर मैं डाल दूँगी आधा कटा प्याज और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब हम बनाते हैं तड़का। तड़के के लिए मैंने एक टेबलस्पून ऑयल को गर्म कर लिया है। ऑयल गर्म हो चुका है तो अब मैं डाल दूँगी करी लीव्स और कोर्सली ग्राइंड किया हुआ गार्लिक और चिली का पेस्ट। इसको ज़्यादा भुनना नहीं होता है, बस दो मिनट के लिए हम इसको भुन लेंगे। दो मिनट में ही कच्चापन निकल जाता है गार्लिक का, तो फिर बहुत ही बढ़िया स्वाद आ जाता है बैंगन के भरते में। अब दो मिनट के बाद ये पेस्ट हमारा पक चुका है। यहाँ पे मैं गैस को बंद कर दूँगी क्योंकि हमें इसको ज़्यादा पकाना नहीं है। अब मैंने गैस को बंद कर दिया है और अब हम ये तड़का डाल देंगे बैंगन के ऊपर। इस तरीके से बैंगन का भरता बनाएंगे तो घर में सभी को पसंद आएगा आएगा फ्रेंड्स। और ये बनाने में आसान तो है ही, इसे आप टिफ़िन में भी कैरी कर सकते हैं। अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी इस भरते को, ताकि जो गार्लिक और चिली का फ्लेवर है सभी बैंगन में मिक्स हो जाए। अब भरता तो रेडी हो चुका है, इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर देते हैं। तो प्लेट में मैंने भरते को निकाल लिया है। अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा चिली पाउडर डालने वाली हूँ। वैसे आप ये भरता चिली पाउडर के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने ग्रीन चिलीज़ यूज़ की है। थोड़ा सा कच्चा ऑयल डाल दिया है मैंने इसके ऊपर, एक टीस्पून ऑयल डाला है। अब हल्के से मैं इनको फैला लूँगी इस ऑयल को, तो दिखने में अच्छा दिखे। और इसके ऊपर अब मैं डाल दूँगी थोड़ा सा फ्रेशली चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स। इसके साथ बैंगन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे हमारा बैंगन का भरता रेडी हो चुका है। इसे आप खा सकते हैं रोटी, बाजरे की रोटी, ज्वार की रोटी, वैसे दाल चावल के साथ भी इसे खा सकते हैं। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है, आप मेरे चैनल पर नए हो, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अगली बार फिर से मिलूंगी एक बढ़िया सी नई रेसिपी के साथ। Till then bye.